नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आप सबको बताऊंगा अंकगणित की आधारभूत प्रमेय। ये है दोस्तों, ये हाई स्कूल के जो है रियल नंबर के चैप्टर में आता है दोस्तों, the fundamental theorem of arithmetic. तो दोस्तों इसमें है कि अंकगणित की आधारभूत प्रमेय जो होता है, आ इसमें दिया है कि किसी भी प्राकृतिक संख्या को उसके अभाज्य गुणनखंडों के एक गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। दोस्तों इसमें दिया है कि किसी भी प्राकृतिक संख्या को उसके अभाज्य गुणनखंडों के एक गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। तो दोस्तों जैसे है fundamental theorem, fundamental theorem of arithmetic, fundamental fundamental theorem of arithmetic. दोस्तों इस Fundamental Theorem Of Arithmetic या अंकगणित के आधार आधारभूत प्रमेय जो होता है, इसके मुताबिक जो है कि हम किसी भी प्राकृतिक संख्या को किसी भी प्राकृतिक संख्या को उसके अभाज्य गुणनखंडों के एक गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। जैसे हम लिख सकते हैं दो बराबर दो, ये उसका अभाज्य गुणनखंड खंड है। अब जैसे चार को लिखना है हमें, चार बराबर जो है दो गुणे दो, इसके रूप में लिखा जा सकता है। और दोस्तों दो सौ तिरपन को अगर जो लिखना है, दो सौ तिरपन को अगर जो हमें लिखना है तो दोस्तों ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे तेईस, यानी कि जो है ये एक prime number है, ये सब एक prime number के गुणनखंड के रूप में हम लिख सकते हैं इसको। यानी कि इंग्लिश में आप समझ सकते हैं कि in your earliest classes you have seen that any natural number can be written as the product of its prime factor, यानी इसके प्राइम फैक्टर के रूप में लिखा जा सकता है। For instance two equal to two, four equal to two, two four equal to two into two इतना, and so on. Now let us try and look a natural number from the other direction that can be any natural number be obtained by multiplying prime numbers. Let us see. Take any collection of prime numbers says 2, 3, 7, 11 and 23. ये सब prime number है guys, 2, 3, 7, 11 and 23. If we multiply sum of sum or all the these number, allowing them to repeat as many times as we wish, we can produce a large collection of large collection of post positive integer. In fact, in, uh, infinitely many. Let us जैसे दोस्तों अगर seven into seven into seven into eleven into twenty three लिखना है हमें, जैसे मान लीजिए कि, कि सात गुणे ग्यारह, सात गुणे ग्यारह गुणे तेईस गुणे तेईस, ये prime number है सत्रह सौ इकहत्तर, ये दोस्तों सत्रह सौ इकहत्तर आ जा रहा है। तीन गुणे सात गुणे ग्यारह, तीन गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेईस गुणे तेईस बराबर तिरपन सौ तेरह, तिरपन सौ तेरह। उसके बाद दो गुणे तीन, दो गुणे तीन सात ग्यारह तेईस, सात ग्यारह तेईस, इसको लिखा जा सकता है दस हजार छः सौ छब्बीस, दस हजार छः सौ छब्बीस। उसके बाद टू पे पावर थ्री इंटू टू पे power three into three seven three into seven पे पावर थ्री, सेवन पे पावर थ्री, इसको लिखा जा सकता है बयासी सौ बत्तीस, बयासी सौ बत्तीस। तो गाइस आप देख सकते हैं कि किसी भी नेचुरल नंबर को जो है उसके प्राइम फैक्टर के रूप में लिखा जा सकता है, उसके प्राइम फैक्टर के रूप में लिखा जा सकता है। इसी का fundamental theorem of the arithmetic है गाइस। अब मान लीजिए कि आपके संग्रह में सभी संभव अभाज्य संख्याएं सम्मिलित हैं, इस संग्रह की आप साइज के बारे में क्या अनुमान लगा सकते हैं? तो गाइज और आगे देखते हैं इसमें। इस प्रकार हमने उसमें बत्तीस हजार सात सौ साठ को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनखंड के रूप में गुणनखंडित कर लिया है, जो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन पाँच गुणे सात गुणे तेरह आया, अर्थात इतना बत्तीस हजार सात सौ साठ, बत्तीस हजार सात सौ साठ होता है। और इसको लिखा जा सकता है टू पे पावर थ्री इंटू थ्री पे power two into five into seven into thirteen है, जो अभाज्य संख्याओं की घातों के रूप में है। आइए एक अन्य संख्या मान लीजिए कि one two three four five six seven eight nine के लेकर उसके गुणनखंड लिखें। इसमें थ्री पे पावर टू इंटू इतना इतना के रूप में लिखा जा सकता है।
तो दोस्तों ये सब प्राइम फैक्टर के रूप में लिखा जाता है, किसी भी नेचुरल नंबर का जो है इसको फैक्टर के रूप में हम लिख सकते हैं। और अंकगणित की आधारभूत प्रमेय fundamental theorem of the arithmetic कहलाता है इसको ये। इसमें दोस्तों अंक की आधारभूत प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनखंड के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो फंडामेंटल थ्योरम गाइस दोस्तों यही है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणनखंड के रूप में व्यक्त गुणनखंडित किया जा सकता है तथा यह गुणनखंड अभाज्य संख्याओं गुणनखंडों के आने वाले क्रम में बिना अद्वितीय होता है। अंकगणित की आधारभूत प्रमेय कहती है कि प्रत्येक भाज्य संख्या अभाज्य संख्याओं के गुणनखंड के रूप में खंडित किया जा सकता है। वास्तव में यह और भी कुछ कहती है, यह कहती है कि एक दी हुई भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या में एक गुणनखंड के रूप में बिना यह ध्यान दिए कि अभाज्य संख्या किस क्रम में आ रही है, एक अद्वितीय प्रकार यूनिक वे से गुणनखंडित किया जा सकता है। अर्थात यदि कोई भाज्य संख्या दी हुई है तो उसे अभाज्य संख्याओं के गुणनखंड के रूप में केवल एक ही विधि, जब तक कि हम अभाज्य संख्याओं के आने वाले क्रम पर कोई विचार नहीं करते। इसलिए हम जैसे दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात को वही मानते हैं जो तीन गुणे पाँच गुणे सात दो को माना जा, जाता है, माना जाता है। इसी प्रकार इन्हीं अभाज्य संख्याओं के गुणनखंड के किसी अन्य क्रम को भी हम दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात जैसा ही मानेंगे। इस तथ्य को निम्नलिखित रूप से व्यक्त किया जा सकता है। एक प्राकृतिक संख्या, एक प्राकृतिक संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को जोड़ते हुए अद्वितीय होता है। व्यापक रूप से जब हमें एक भाज्य संख्या यक्स दी हुई होती है, व्यापक रूप से जब हमें एक भाज्य संख्या यक्स दी हुई होती है तो उसे हम यक्स बराबर P one, P two, P one के रूप में गुणनखंड, गुणनखंडित करते हैं। मान लीजिए कोई हमारा भाज्य संख्या यक्स है तो इसको हम अभाज्य संख्या प्राइम नंबर्स के रूप में P one, P two, P three ऐसे ऐसे के पी एन ऐसे लिख सकते हैं। यानी कि हमेशा जो है P less than or equal to P two, यानी कि ये शर्त है कि यहाँ पे जो है P one less than or equal to P two less than or equal to P three, ऐसे ऐसे P N minus one less than or equal to P N, इस तरीके का हम जो है दोस्तों लिख सकते हैं।
यदि हम समा, यदि हम समान अभाज्य संख्याओं को एक साथ मिला लें, यदि हम समान भाज्य संख्याओं को एक साथ मिला ले, मिला लें तो हमें अभाज्य संख्याओं की घातें प्राप्त हो जाती हैं। यानी कि अगर जो हम सबको मिला लें तो हमें घातें प्राप्त हो जाती हैं कि जैसे दो गुणे दो गुणे दो है, तीन गुणे तीन है, पाँच गुणे सात गुणे तेरह है, तो दो पे पावर थ्री इंटू थ्री पे power two into five into इस तरीके का जो है हम लिख सकते हैं। एक बार यह निर्णय लेने के बाद कि गुणनखंडों का क्रम आरोही हो, होता तो दी हुई संख्याएं के अभाज्य गुणनखंड अद्वितीय होंगे। इसमें दोस्तों एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि संख्याओं फोर पे पावर एन, फोर पे पावर एन पर विचार कीजिए जहां एन एक प्राकृतिक संख्या है, जहां एन एक प्राकृतिक संख्या है, जांच कीजिए कि क्या एन का कोई ऐसा मान है जिसमें, जिसके लिए फोर एन अंक शून्य पर समाप्त होता है। तो दोस्तों एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है, इसी fundamental theorem of the arithmetic के चैप्टर में आ रहा है। संख्याओं फोर पे पावर एन, फोर पे पावर एन मतलब four into four into four into n times पर विचार कीजिए जहां एन एक प्राकृतिक संख्या है, जांच कीजिए कि क्या एन कोई ऐसा मान है, एन का कोई ऐसा मान है जिसके लिए फोर पे पावर अंक शून्य होता है पर समाप्त होता है। एन का कोई ऐसा वैल्यू जो है फोर पे पावर एन अंक जो है शून्य पर समाप्त होता है। इसका हल है, यदि किसी एन के लिए संख्या, यदि किसी एन के लिए संख्या फोर पे पावर एन शून्य पर समाप्त होती है तो वह फाइव से विभाज्य होगी, तो वह फाइव से विभाज्य होगी। अर्थात फोर पे पावर एन के अभाज्य गुणनखंड के अभाज्य संख्या फाइव आनी चाहिए। यह संभव नहीं है क्योंकि फोर पे पावर एन यानी कि टू पे पावर टू एन है, इसी, इसी कारण फोर वन, फोर पे पावर एन के गुणनखंड में केवल अभाज्य संख्या टू ही आती है। यानी कि गाइस जो है फोर पे पावर एन जो है हम इसको लिख सकते हैं टू पे पावर टू एन। तो हम देख सकते हैं कि टू जो है इसमें एन का कोई भी वैल्यू मान लीजिए जीरो कर दे तो टू पे पावर एन का वन ही आएगा। तो इसमें जो है अर्थात फोर एन के अभाज्य गुणनखंड में अभाज्य संख्या फाइव आनी चाहिए, संभव नहीं है क्योंकि फोर पे पावर एन इसी इसी कारण फोर पे पावर एन के गुणनखंड में केवल अभाज्य संख्या टू ही आ सकती है, केवल अभाज्य संख्या टू ही आ सकती है, क्योंकि फोर पे पावर एन जो है टू पे पावर टू एन है, यानी कि टू के अलावा और कुछ नहीं आ सकता। टू अभाज्य संख्या ही जो prime number टू ही आ सकता है इसमें और कुछ नहीं। अंकगणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीय अद्वितीयता हमें यह निश्चित कराती है कि फोर पे पावर एन के गुणनखंड में टू के अतिरिक्त और कोई अभाज्य गुणनखंड नहीं आता और, और कोई prime number नहीं आता, इसलिए ऐसा कोई संख्या एन नहीं है जिसके लिए फोर पे पावर अंक फोर पे पावर एन अंक पर जीरो पर समाप्त होगा। आप आप पिछली कक्षा में यहाँ पढ़ चुके हैं कि दो धनात्मक पूर्णांकों के HCF और LCM अंकगणित की आधारभूत प्रमेय का प्रयोग करके किसी प्रकार ज्ञात किया जाता है। ऐसे करते समय गुणनखंड विधि प्राइम फैक्टर फैक्टराइजेशन मेथड भी कहते हैं, इसे गुणनखंड मेथड कहते हैं। आइए एक उदाहरण सहायता से इस विधि को पुनः करते हैं। दोस्तों इसमें एक उदाहरण है, संख्याओं 6 और 20 के अभाज्य गुणनखंड विधि से HCF और LCM ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें संख्या जो है सिक्स और बीस है, बीस है, ट्वेंटी है कि अभाज्य गुणनखंड विधि से, अभाज्य गुणनखंड विधि से HCF और LCM ज्ञात करना है। तो दोस्तों हम सिक्स को लिख सकते हैं, सिक्स को लिख सकते हैं टू पे पावर वन, थ्री पे पावर एन, यानी कि हमारा प्राइम फैक्टर मेथड है ये। सिक्स को हम लिख सकते हैं और ट्वेंटी को लिख सकते हैं, ट्वेंटी को लिख सकते हैं two into two into five, यानी कि इसको लिख सकते हैं टू पे पावर टू इंटू फाइव, यानी प्राइम फैक्टर के गुणनखंड के रूप में जो है इस तरह इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आप पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं HCF जो होता है हमेशा HCF जो है क्या कॉमन है इसमें, हाईएस्ट टू, तो HCF जो हो जाएगा, HCF इसमें दो है, इसमें दो है, ठीक, तो इसका HCF टू हो जाएगा। और LCM की बात करते हैं तो कॉमन क्या है, टू है और फाइव, तो इसमें जो कॉमन है उसको लिखेंगे। LCM क्या होता है, LCM होता है जो कॉमन होता है उसको भी लिखते हैं, जो कॉमन नहीं होता है उसको भी लिखते हैं। कॉमन क्या है, दो कॉमन है तो दो लिख लिए, यानी दो दो, दो कॉमन है, दो लिख लिए। उसके बाद जो है एक दो और बच रहा है, इसके बाद तीन बच रहा है, इसके बाद पाँच बच रहा है, यानी कि दो दूनी दो दूनी चार तिया बारह पचे साठ। तो दोस्तों इसका एल सॉरी LCM जो होता है LCM इसका 60 आ रहा है, आप देख सकते हैं। ध्यान दीजिए कि सी एफ सिक्स और ट्वेंटी का टू पे पावर वन जो है, ये संख्याओं के प्रत्येक उभयनिष्ठ जो ही हमें कॉमन होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर में वही ले, लेते हैं। तो संख्याओं के प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की सबसे छोटी घात का गुणनफल तथा LCM जो होता है टू पे पावर टू इंटू थ्री पे पावर टू और फाइव पे पावर वन ये होगा। तो दोस्तों एक क्वेश्चन और है और एक चीज है, उपरोक्त उदाहरण से आपने यह देख लिया, उपरोक्त उदाहरण से आपने ये देख लिया होगा कि यह सी एफ सिक्स और ट्वेंटी गुणे एल सी एम सिक्स और ट्वेंटी, यानी एच सी एफ जो होता है सिक्स और ट्वेंटी का और एल सी एम सिक्स और ट्वेंटी का क्या होता है, यानी कि यानी कि आप देख सकते हैं LCM जो होता है सिक्सटी और H T F two, H H C F two और LCM जो है सिक्सटी। तो HCF और LCM, HCF गुणे LCM यानी कि सिक्स और ट्वेंटी का ये हो गया दो गुणे साठ, यानी कि इसको भी हम लिख सकते हैं छः गुणे बीस, ऐसा भी लिख सकते हैं। यानी आप देख सकते हैं जो LCM HCF जो है ऑफ सिक्स और ट्वेंटी का टू आ रहा है और LCM ऑफ सिक्स और ट्वेंटी का सिक्सटी आ रहा है। तो मान लीजिए H C F into L C M करते हैं तो दो गुणे सिक्सटी, यानी कि इसको सिक्स इंटू ट्वेंटी लिख सकते हैं। आप देख सकते हैं सिक्स इंटू ट्वेंटी लिख सकते हैं। यानी कि आप देख सकते हैं HCF और LCM का जो होता है, HCF into LCM जो होता है, जो दो नंबरों के बीच निकाला जाता है उसका गुणनफल ही उसके बराबर होता है, यानी सिक्स गुणे ट्वेंटी उसका गुणनफल जो है बराबर होता है। HCF और LCM का गुणनखंड बराबर होता है। तो इस तरह से किसी दो धनात्मक पूर्णांकों, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि किसी दो धनात्मक पूर्णांकों ए और बी के लिए, यानी कि लिख सकते हैं किसी दो धनात्मक पूर्णांकों किसी दो धनात्मक पूर्णांकों, किसी दो धनात्मक पूर्णांकों ए और बी के लिए, ए और बी के लिए, बी के लिए, बी के लिए HCF of A B, HCF of A B into LCM of A B ये बराबर होता है, ये बराबर होता है ए इंटू बी। दोस्तों इस प्रकार से हम लिख सकते हैं कि किसी दो धनात्मक पूर्णांक हमारे पास ए बी है और बी, ए और बी के लिए जो है हम लिख सकते हैं कि HCF A B का into LCM A B का बराबर ए गुणे बी। इस प्रकार से जो है हम इसका लिख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसी पे एक क्वेश्चन है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और एक सौ चार, चार सौ चार का HCF ज्ञात कीजिए और फिर इनका LCM भी ज्ञात कीजिए। दोस्तों तो इनका LCM भी ज्ञात करना है, छियानवे और चार सौ चार का, यानी कि मान लीजिए ए बराबर, ए बराबर छियानवे है और बी बराबर, बी बराबर चार सौ चार है, चार सौ चार है। तो सबसे पहले अगर जो हम HCF निकाल लेते हैं तो LCM आ जाएगा, LCM निकाल लेते हैं तो HCF आ जाएगा। तो अब इसको जो है छियानवे को हम लिख सकते हैं, छियानवे को हम लिख सकते हैं दो पे पावर पाँच, दो पे पावर पाँच गुणे तीन लिख सकते हैं, और चार सौ चार को लिख सकते हैं, चार सौ चार को लिख सकते हैं दो पे पावर दो गुणे एक सौ एक, दो पे पावर दो गुणे एक सौ एक। तो दोस्तों जो है इसका HCF जो होगा, HCF बराबर होगा, आप देख सकते हैं कि इस पे दो पे पावर फाइव है और दो पे पावर टू है, यानी कि कॉमन क्या है, टू पे पावर टू, टू पे पावर टू जो है कॉमन है, बराबर टू पे पावर टू यानी कि चार। तो दोस्तों अगर जो HCF निकल गया तो LCM हम अपने आप निकाल लेंगे। तो LCM बराबर हो जाएगा, LCM बराबर हो जाएगा ए बी यानी कि छियानवे गुणे चार सौ चार divide by divide by HCF four. आप देख सकते हैं दोस्तों, तो काट देंगे, चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, चौबीस हो गया, यानी कि लिख, लिख सकते हैं LCM चौबीस गुणे चार सौ चार बराबर छियानवे छियानवे, यानी कि इसका, इसको गुणा करने पे छियानवे छियानवे आएगा। दोस्तों ये हो गया LCM। आप देख सकते हैं कि इसी मेथड का यूज करके जो है इसका LCM निकाला गया है। तो, तो दोस्तों अगर जो आप सब चीज़ क्लियर हो गया तो अब, अब जो भी क्वेश्चन है वो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका रिकॉर्ड करूंगा। अगर दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को फिजा ए टू जेड इन्फोसिस को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।